Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Geojit Financial Services की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे, जो कि गाइस ऑडिटेड, स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है, जो कि हम लोग कवर करेंगे। और और गाइस कंपनी की ओर से 1.5 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर का एक डिविडेंड भी यहाँ पे जो है सो रिकमेंड किया गया, जो कि एनुअल जनरल मीटिंग में अप्रूव किया जाएगा, जो कि 12 जुलाई का डेट रखा गया एनुअल जनरल मीटिंग का। तो हम लोग चलते हैं कंपनी के रिजल्ट्स पर, पहले कंसोलिडेटेड कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स है। इनकम है 208.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 153.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 116.8 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 142 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 105.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 87.9 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter, year on year के एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है इनकम के अकॉर्डिंग, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 66.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 48 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 28.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट कंपनी का है इस बार का अगर देखा जाए तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 51.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 37.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 30 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS 2.12 रुपीज़ का quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। तो गाइस क्वार्टर एंडेड का रिजल्ट कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया। फाइनेंशियल ईयर एंडेड में देखा जाए तो इनकम है 623.9 करोड़ का और 23 में 447.6 करोड़ का इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 431.9 करोड़ का और 23 में 328.6 करोड़ का एक्सपेंस भी इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 191.9 करोड़ का और 23 में 118.9 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इंक्रीज होती हुई नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट 149.3 करोड़ का और 23 में 100.9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि इंक्रीज किया है। ईपीएस 6.06 रुपीज़ का 23 से यहाँ पे इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रही है। सेगमेंट वाइज बात करेंगे तो फाइनेंशियल सर्विसेज, सॉफ्टवेयर सर्विसेज, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। क्वार्टर एंडेड हो या फाइनेंशियल ईयर एंडेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया है। अगर स्टैंडअलोन रिजल्ट्स को कवर करें, इनकम है 200.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 147 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 110 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 138.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 102.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 85.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter, year on year में इंक्रीज किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 61.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 44 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 24.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 46.1 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 33.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 23.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है, जो कि quarter on quarter, year on year में इंक्रीज होता हुआ देखने को मिल रही है। ईपीएस 1.93 रुपीज़ का quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। तो गाइस स्टैंडअलोन हो या कंसोलिडेटेड, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया और कंपनी के रिजल्ट पेश होने के बावजूद गाइस कंपनी के शेयर में आज के दिन 1.23% का क्रैश किया। और गाइस कंपनी का रिजल्ट मार्केट क्लोज होने के बाद आया गाइस, इसलिए इसका इंपैक्ट इसके शेयर में आज नहीं पड़ा है। 96.6 रुपीज़ पे क्लोज किया है।
और 1.23% का क्रैश। और गाइस कंपनी के शेयर अगर देखा जाए तो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हाई जा चुका है, लगभग वन वीक में 13.7% का प्रॉफिट मिल चुका है, वन मंथ में 50% का प्रॉफिट दे चुकी है, वन ईयर में 115% का प्रॉफिट दे चुका है और लगभग ये 52 वीक हाई के आसपास कंपनी के शेयर ट्रेड कर रही है। तो गाइस अगर आप इसमें एंट्री करना चाह रहे हैं फ्रेश एंट्री, तो गाइस मैं कहूँगा थोड़ा सा वेट कीजिए, वेट एंड वॉच कीजिए, क्योंकि ऑलरेडी कंपनी के प्राइस जो सो ओवर जा चुका है, ओवर प्राइस हो चुका है, इसलिए वेट कीजिए, करेक्शन होने दीजिए। भले रिजल्ट बहुत स्ट्रॉन्ग पेश किया, लेकिन फिर भी गाइस मैं कहूँगा आप इसमें वेट कीजिए, करेक्शन होने दीजिए, उसके बाद आप इसमें एंट्री कीजिएगा। और अगर आप गाइस एंट्री ऑलरेडी इसके शेयर होल्डर है तो आप इसको होल्ड कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.